गुद मॉर्निंग कक्षानो एक्सरसाइस दो पॉइंट एक का आज हम तीसरा प्रश्न करने जा रहे हैं ये है पैंतिस घात के दुवीपद का और सो घात के एक पदी का एक एक उधारन दीजिए बच्चो मेरे पिछले वीडियो में हमने देखा था कि बहुपद की घात क्या होती है चर की सबसे बड़ी घात को बहुपद की घात कहते हैं तो इसी प्रकार से आज हम पैंतिस घात का एक दुवीपद बनाएंगे पहले चाहिए द्वी पद यानि उसमें दो पद होनी चाहिए तो देखो जैसे मैं मालो यहां लिखता हूँ 3 y की पावर 35 अब घात तो बन गई 35 है ना लेकिन पद सिर्फ एक ही है तो इसके साथ कोई भी और एक पद बना देते हैं मालो 4 y की पावर 10 ठीक है अब घात हो गई 35 क्यूंकि 35 दस से बड़ा है और एक और दो दो पद हो गए इसके बहुत से उधारण बन सकते हैं देखो 4 y की पावर 35 माइनस 6 इसमें भी देखो 2 पद है y की घात है 35 बहुपद की घात है 35 ठीक है अच्छा 8 y की पावर 35 प्लस 3 y स्क्यूर यहां भी देखो y की घात है 35 और बहुपद की घात है 35 क्यूंकि 35 है 2 है 35 बड़ा है और 2 पद है इस प्रकार से 10y की पावर 35 माइनस 6y की पावर 5 यहां भी घात है 35 और और 2 पद है ठीक है तो 2 35 घात के दवीपद का ठीक है 35 घात के दवीपद के देखो मैंने 1, 2, 3, 4 उधारन देदी आप अपनी तरफ से भी कोई उधारन बना सकते है ठीक है बस ध्यान क्या रखना है कि x या y यहां आपने y लिखा z भी लिख सकते हैं देखो 3z की पावर 35 प्लस 5z घात है 35 और 2 पद है इस प्रकार से आप कोई भी उधारन अपनी ज़रु से भी बना सकते हैं अच्छा दूसरा था 100 घात के एक पदी 100 घात का एक पदी अब 100 घात का एक पदी का मतलब क्या हुआ घात 100 होनी चाहिए लेकिन एक ही पद होना चाहिए देखो किसने इसेंपल 5y की पावर 100 एक ही पद पावर 100 होनी चाहिए बस 4 की पावर 100 होनी चाहिए माइनस चतिस X की पावर 100 माइनस पंदरा Z की पावर 100 A की पावर 100 12 B की पावर 100 सबी में एक पद है एक पद, एक पद, एक पद एक पद यानि आगे प्लस माइनस कुछ नहीं और पावर 100 चर की पावर 100 होई चाहिए तो देखो 35 घाद के दुविपद के मैंने आपको 4 पांच उधारन बता दिये 100 घाद का एक पदी के भी मैंने आपको 5 उधारन बता दिये आप इसमें से भी कुछ लिख सकते हैं या अपनी तरब से भी कोई उधारन बना सकते हैं ठीक है बच्चो झाल झाल